आप ग्राफ को देखो जी कि देखिए हमने जो पैसा इन्वेस्ट किया ये वाला अमाउंट, तो ये इन्वेस्टेड अमाउंट है ये वाला, ठीक है। और ये जो ब्लू कलर का जो दिख रहा है ये हमारा मैच्योरिटी वैल्यू, यानी कि इतना पैसा हमें मिल गया। जय हिंद फ्रेंड्स, मैं हूं मनोज और आप देख रहे हैं Gamdar edu. Gamdar edu में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो का टॉपिक है, बिल्कुल नए हो म्यूचुअल फंड में ऐसे करो इन्वेस्ट। अब कैसे इन्वेस्ट करना है आज के इस वीडियो में सीखोगे। 22% का रिटर्न दिया है। बहुत सारे ऐसे म्यूचुअल फंड है। आपका जो कॉमन जो सवाल होता है जो आप लोग अक्सर पूछते रहते हो फोन में, कॉल में, कमेंट्स में कि best mutual funds 2024 के लिए कौन सा रहने वाला है, आज की इस वीडियो में बात करेंगे। top 10 mutual funds बताऊंगा आपको जो कि SIP के लिए और वन टाइम के लिए यानी कि लमसम के लिए बेस्ट रहने वाला है। तो वीडियो जो है बहुत इंपॉर्टेंट है। और जैसे कि जिन लोगों ने कल की लाइव वाला सेशन अटेंड किया था तो उन लोगों ने देखा होगा कि ये जो मैंने उनको डाटा दिखाया था कि जो मार्केट गिर रहा है और जो मार्केट जो कल की डेट में गिरा है 23/1/2024 में 2.240% के हिसाब से जो गिरा था। तो मेरा कहने का क्या मतलब है, देखिए ये वन डे का ग्राफ है। क्या है ये? ये वन डे का ग्राफ है। और आज जो मैं 24 तारीख को जो वीडियो बना रहा हूं और आप लोगों को मैं कह रहा था कि प्लीज थोड़ा बहुत पैसा लमसम कर दीजिए, तो आज देख सकते हैं मार्केट जो है ना 0.72% के हिसाब से ये उठ रहा है ग्राफ, है ना। ये टाइमिंग भी आप देख सकते हैं 24 जनवरी, और ये टाइमिंग आप देख सकते हैं कि दो बज के सैंतीस पी एम पर। तो ये तो था एक दिन का, यानी कि मार्केट एक दिन में इतना उछाल लिया। और अगर हम बात करें 5 दिन में, यानी कि 5 दिन में मार्केट का क्या हाल है, मार्केट किस प्रकार से परफॉर्मेंस कर रहा है, तो ये देख सकते हैं आप 21,390। और मार्केट जो गिरा है पिछले पास्ट में यानी कि 5 डेज में कितना गिरा है, 1.57%। तो यहां से एक बात निकल कर आती है कि यही मार्केट पहले 22,000 रुपए का झलक दिखाया था, निफ्टी 50 कितना 22,000 का झलक दिखाया था, और अब जो है अभी हो रखा है करंटली 21,390 पे। तो ऑब्वियसली बात है कि ये दोबारा 22,000 को भी प्लस करेगा, इस तरीके से मार्केट जाएगा, 22,000 को प्लस करेगा। अब एक बात सुनिएगा ध्यान से कि जो लोग शुरुआत कर रहे हैं यानी कि म्यूचुअल फंड में आना चाहते हैं या वो इन्वेस्ट करना चाहते हैं, तो उनको स्टार्ट करना चाहिए और जरूर करना चाहिए। या जो लोग, जिन लोगों का टारगेट पूरा हो चुका है, यानी कि उन्होंने सोचा था कि 10 से 15 साल के लिए इन्वेस्ट करना है और आज 2024 में उनका टारगेट अगर पूरा हो चुका है तो मार्केट उनके लिए अभी पीक पर है। अगर वो थोड़ा बहुत पैसे को रिडीम करना चाहे या विड्रॉ करना चाहते हो आप लोग, आपको लगता है आपने पिछले 10 साल पहले पैसे को इन्वेस्ट किया था, 15 साल पहले पैसे को इन्वेस्ट किया था, तो आप विड्रॉ भी कर सकते हो थोड़ा बहुत। और आपको लगता है कि कोई काम नहीं है तो आप रहने दीजिएगा।
अब यहाँ पे हम समझेंगे कि आखिर रिस्क फैक्टर क्या होता है। आप लोगों को भी समझना बहुत ज़्यादा जरूरी है। आज की इस वीडियो में आप लोगों को समझा दूंगा कि स्मॉल कैप कितना कॉम्प्लिकेटिव है, लार्ज कैप कितना कॉम्प्लिकेटिव है, या फिर आपका मिड कैप कितना कॉम्प्लिकेटिव है। वीडियो में बने रहो और एक एक चीज बारीकी से बताऊंगा कि आखिर में कॉम्प्लिकेटिव है या लोगों ने बना दिया है इसको। देखिएगा, सबसे पहला जो कैटेगरी है वो है स्मॉल कैप। क्या है? Small cap. Small cap की हम परिभाषा समझेंगे सबसे पहले। देखिए, आप लोगों को दिख रहा होगा कि नहीं दिख रहा होगा, जल्दी से कमेंट करके बताओ। देखिए, स्मॉल कैप है, small cap funds invest in small size companies. सबसे पहली लाइन कि स्मॉल कैप जो फंड्स होता है वो छोटी-छोटी कंपनी में पैसे को इन्वेस्ट करता है। विद, ये जो सेंटेंस है विद हायर रिस्क है ना, जो कि सबसे ज्यादा रिस्क के साथ में। अब आप कहोगे भाई सबसे ज्यादा रिस्क होता है स्मॉल कैप में, और आप तो स्मॉल कैप में ही बोलते हो पैसा डालने के लिए, तो पूरी बात सुनिए। Such funds can have high volatility and price fall in short periods, यानी कि जो कम समय के लिए थोड़ा बहुत ये वॉलेटिलिटी होता है, गिरता है पड़ता है, ऐसे होता है, लेकिन लंबे समय में अच्छा खासा रिटर्न देता है। और अक्सर ऐसा देखा गया है कि आप जितना रिस्क लोगे उतना ही अच्छा रिटर्न देगा। तो रिस्क जो है वो इश्क भी है, लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा रिस्क भी है, तो ये भी ध्यान रखना आप। अब यदि हम बात करें कि यदि हम स्मॉल कैटेगरी में पैसे को इन्वेस्ट करते हैं तो हमें कितने साल के लिए आना चाहिए। देखिए यहाँ पे साफ-साफ लिखा है ड्यूरेशन सात साल, यानी कि सात साल के लिए आपको आना चाहिए। और यदि बात करें कि पिछले सात साल में जो रिटर्न दिया है, फंड का नाम है क्वांट स्मॉल कैप, तो देख सकते हैं कितना परसेंट का रिटर्न दिया है, चौबीस परसेंट का रिटर्न दिया हुआ है पिछले सात साल में। फंड साइज आप देख सकते हो। तो ये थोड़ा बहुत छोटा सा रिकॉर्ड है। बात करें डीएसपी स्मॉल कैप फंड के बारे में, तो फंड साइज आप देख सकते हैं और रिटर्न कितना दिया है, सत्रह परसेंट से ज्यादा का रिटर्न दिया है पिछले सात साल में। तो ये देख सकते हैं ना, रिस्क ज्यादा है तो रिटर्न भी ज्यादा है, तो ये भी तो आपको समझना होगा ना। अगर आप ज्यादा पाना चाहते हो तो ज्यादा रिस्क लेना पड़ेगा, कम पाना चाहते हो तो कम रिस्क लेना होगा। अब यदि हम बात करें किसके बारे में, मिड कैप के बारे में, ये भी एक कैटेगरी फंड है कि मिड कैप। तो मिड कैप की परिभाषा क्या है इसको भी समझ लेते हैं। देखिए, mid cap funds invest in medium size companies. Medium size companies यानी कि जो बीच की कंपनी होती है कि थोड़ा मीडियम, इस पहले तो कंपनी जब बनती है तो स्मॉल कैप में ही आती है, स्मॉल कैप में फिर अच्छा काम करते करते वो मिड कैप में जाती है, फिर मिड कैप से फिर लार्ज कैप में, है ना। तो इसका परिभाषा क्या है कि mid cap funds invest in size, uh, medium size company which are riskier, यानी कि कम रिस्क होता है जो कि स्मॉल कैप से, और volatility and price falls in short periods, यानी कि थोड़े बहुत जो कम समय में थोड़ा बहुत, अ, माइनस प्लस हो सकता है। जैसे बहुत सारे इन्वेस्टर कह रहे हैं कि सर मेरा पोर्टफोलियो अभी दस रुपये माइनस चल रहा है, जो अभी न्यूली इन्वेस्ट किया है, है ना, तो घबराना नहीं है उसको देख के। इसका भी ड्यूरेशन अगर बात करें कि यदि आप मिड कैप में पैसे को इन्वेस्ट करना चाहते हो तो कितने साल के लिए करना चाहिए कि मिनिमम कम से कम तो सात साल के लिए और उससे प्लस के लिए ही करें, कम से कम सात साल और ज्यादा से ज्यादा जितना मर्जी आप कर सकते हैं। देखिए एक फंड है P G I M India mid cap opportunity fund, इसने जो रिटर्न दिया है अभी तक अठारह परसेंट से ज्यादा का रिटर्न दिया है। तो ये आपने देखा मिड कैटेगरी फंड का कि कैसे परफॉर्मेंस होता है, कितना रिस्क होता है, सब कुछ आपके सामने है। आप पैसा invest करना ना करना आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपका पैसा है, कैसे पैसे को invest करोगे, क्या पोस्ट ऑफिस में रखोगे, क्या बैंक में रखोगे, डिसाइड आपको करना है जी। अगर हम बात करें लार्ज कैप कैटेगरी में, तो लार्ज कैप का भी परिभाषा समझ लेते हैं। देखिए, large cap funds invest in well established large companies, यानी कि जो वेल, वेल का मतलब अच्छे तरीके से जो बड़ी-बड़ी कंपनी होती है उसमें पैसा invest होगा, विच आर लेस वोलेटाइल. इसका क्या मतलब है कि इसमें आपका जो वोलेटिलिटी होती है ना वो कम है, जो कि सबसे ज्यादा कम है। Large cap funds are suitable for long term conservative investor who want to explore to blue chip stock, यानी कि यदि आप सोच रहे हो कि लंबे समय में करना है, रिस्क कम लेना है, तो फिर आपको लार्ज कैप में पैसा invest करना चाहिए। एक म्यूचुअल फंड है कैनरा रिवोको ब्लू चिप, अगर इसकी हम बात करें तो देख सकते हैं फंड साइज जो है ग्यारह हजार छह सौ उनतालीस करोड़ से ज्यादा फंड साइज है, और जो पिछले सात साल में जो रिटर्न दिया है पंद्रह पॉइंट नौ परसेंट का रिटर्न दिया है इसने। अगर आप बताओ कि अगर लार्ज कैप में भी आप रखते हो जिसमें आपका रिस्क भी कम होता है, और अगर पंद्रह परसेंट तक का भी रिटर्न आपको मिल जाता है दस से पंद्रह साल में, तो क्या खराबी है? कोई खराबी है क्या? इतना तो शायद मुझे ऐसा नहीं लगता कि अगर आप ऐसे लोकेशन में प्लॉट जमीन खरीद लेते हो तो आपको पंद्रह परसेंट का भी रिटर्न नहीं दे पाएगा। और गोल्ड की तो पूछो ही मत, गोल्ड तो और नहीं दे पाएगा। लेकिन गोल्ड भी खरीदना है, जमीन भी खरीदनी है और म्यूचुअल फंड में भी पैसा डालना है, तो यही सब तो सीखना है हमें। इसी को तो बोलते हैं फाइनेंशियल एजुकेशन। यही सब सीखना है सर, इसकी कोई उम्र नहीं होती है, जब जागो तभी सवेरा है। तो आज जाग गए हो, आज से ही शुरुआत कर दो। अब यहाँ पे हमें एक रेशो समझना है। क्या रेशो है? अनुपात है, देख सकते हैं सिक्स थ्री वन अनुपात है ना, इसको हमें समझना है और इसी तरीके से ही हमें पैसा invest करना है। देखिए कैसे होगा। मान लीजिए सौ परसेंट पैसा है आपके पास। अब आप कहोगे सर मेरे पास सौ परसेंट पैसा, ये कैसे हो सकता है? देखिए सौ परसेंट पैसे का क्या मतलब है इसको आप समझिएगा कि मान लीजिए जो भी पैसा आप लमसम करना चाहते हो, एस आई पी करना चाहते हो, वो आपके लिए सौ परसेंट पैसा है भाई, खा पी के जो भी बचा लेते हो। तो देखिए किस तरीके से हमें पैसे को बांटना है, डाइवर्सिफाई करना है। सबसे पहला जो यहाँ पे सवाल आता है कि किसके लिए इंपॉर्टेंट है ये। देखिए जिसकी एज यानी कि कम है, इक्कीस साल है, बाईस साल है, पच्चीस साल है, यानी कि ज्यादा से ज्यादा पैंतालीस साल है, उनके लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है और कारगर साबित होगा। तो पंद्रह साल यहाँ पे एक सिंपल सा मान लेते हैं कि यदि आपको पंद्रह साल के लिए इन्वेस्टेड रहना है तो ये रेशो आपके लिए बहुत अच्छा काम कर सकता है यदि आप मेरे माइंडसेट से चलो तो।
और पैसा बनाना चाहते हो तो 15 साल के लिए। स्मॉल कैप कैटेगरी में 15 से 22% तक का रिटर्न आपको मिला है पास्ट में, है ना, और आगे भी मिल सकता है, लेकिन इसकी कोई गारंटी नहीं है कि आगे 22% ही मिलेगा, 15% ही मिलेगा। हो सकता है इससे कम मिले और हो सकता है इससे ज्यादा भी मिल जाए, है ना। तो ये कोई गारंटीड नहीं है, वो तो डिसाइड करेगा मार्केट पर। देखिए रिस्क ज्यादा, यानी कि स्मॉल कैप में आपका रिस्क ज्यादा तो रिटर्न भी आपको ज्यादा मिलेगा। तो इसमें आपको कितना रखना है, 60% पैसा आपको स्मॉल कैप में रखना है। पूरी वीडियो में देखो, ध्यान से समझ जाओगे, वीडियो बीच में छोड़ के जाओगे तो कुछ समझ में नहीं आएगा। सेकंड जो है वो मिड कैप है। मिड कैप की अगर बात करें तो पास्ट में देखा गया है 12% से 18% तक का रिटर्न दिया है। इसमें जो रिस्क है वो थोड़ा सा कम है, यानी कि स्मॉल कैप से थोड़ा सा कम हो जाता है, लेकिन रिस्क इसमें भी रहता है। इसमें आपको रखना है 30% पैसा। कितना रखना है, यहाँ पे 60% हो गया, यहाँ पे 30% पैसा हो गया। उसके बाद बात करते हैं लार्ज कैप कैटेगरी के बारे में। तो लार्ज कैप में जो रिटर्न देखा गया है पिछले पास्ट में तो 11 से 16% तक, 17% तक भी देखा गया है। और अगर हम इसमें बात करें रिस्क की तो इसमें रिस्क कम होता है, जैसे कि अभी ऊपर मैंने आपको समझाया। तो इसमें हमें रखना है 10% पैसा। तो इसी को जब अगर आप काटोगे, 0 से 0 काट दोगे तो 6, 3 और 1 का रेशियो बन जाएगा। क्या बनेगा, 6 3 1 का रेशियो, यदि आपको 15 साल के लिए पैसे को इन्वेस्ट करना है तो। अब बहुत लोगों के मन में एक सवाल होता है, देखिए कमेंट में आप लोगों का पढ़ता रहता हूं और वहीं से क्वेश्चन उठाया हुआ है, और अभी भी आप लोगों का कमेंट इस वीडियो में भी लेने वाला हूं, बने रहिएगा, क्या पता आपका भी कमेंट हो कि 15,000 रुपये आपको पर मंथ SIP करनी है और यही 15,000 आपका 100% पैसा है, यानी कि खा पी के जो आप पैसा बचा लेते हो। देखिए एक मैं एक सेंटेंस बोल रहा हूं कि खा पी के जो आप पैसा बचा लेते हो, ये इन्वेस्टर का परिभाषा नहीं है दोस्तों। इन्वेस्टर का जो परिभाषा है, जो स्मार्ट इन्वेस्टर है, उनका परिभाषा ये है कि पहले जो हमारी इनकम हो, मान लीजिए कि आपकी सैलरी 20,000 है, सपोज that 20,000 आपकी सैलरी है, तो सैलरी आते ही आपको 50% पैसे आपको इन्वेस्ट कर देना है। उसके बाद जो 50% जो पैसा बचेगा, यानी कि अगर 20,000 का 50% देखा जाए तो 10,000 और 10,000 जो बचेगा उसमें आपको जीवन यापन करना है। यदि आप चाहते हो कि 50 साल बाद, 40 साल बाद आपको अच्छा करना है, सब कुछ अच्छा हो, तो इन्वेस्टमेंट तो सीखनी होगी आपको। अगर इन्वेस्टमेंट आप नहीं सीखोगे तो जीवन में कुछ नहीं करोगे, चाहे कितनी भी आप सरकारी नौकरी ले लो, कितने भी पैसा कमा लो, अगर पैसे गिनने का तरीका, पैसे को संभालने का तरीका आपको नहीं पता है, पैसे की पूजा कैसे की जाती है आपको नहीं पता है, तो पैसा आप रोक नहीं पाओगे। पैसा ऐसे ही है दोस्तों। और बड़े बुजुर्ग ने कहा है कि पैसा तो एक क्या है, हाथों का मैल है। हाथों का मैल नहीं है, बड़ा मेहनत लगता है, लेकिन रोक के देखो ना, तब आपको पता चलता है। तो देखिएगा ये आपका 100% पैसा हो गया कि 15,000 की आप पर मंथ SIP करना चाहते हो, पैसे को कैसे बांटे ये भी आपको समझना है। देखिए स्मॉल कैप में अगर मैं 60% पैसा निकालूं 15,000 का तो हो जाता है 9,000। तो 9,000 रुपए को आपको स्मॉल कैटेगरी म्यूचुअल फंड में डालना है और अभी बताऊंगा best यानी कि top ten mutual fund कौन सा होगा, तो उसमें आप लगा सकते हो। अगर बात करें मिड कैप कैटेगरी में तो पंद्रह हजार का तीस परसेंट निकालें तो आपका बनता है पैंतालीस रुपए। कुछ लोग तो यहीं पे गलती कर देते हैं कि पहले पंद्रह हजार का साठ परसेंट निकालने के बाद उस पैसे को माइनस कर देंगे और उसके बाद फिर तीस, तीस परसेंट निकालेंगे। अरे भैया ऐसा गलती कर दोगे तो आपको ऐसे निकालना है कि पैंतालीस सौ हो गया और उसके बाद पंद्रह हजार का फिर दस परसेंट निकालेंगे तो पंद्रह सौ हो गया। ये आपको रखना है लार्ज कैप में। इन तीनों को जब प्लस करोगे तो टोटल हो जाएगा आपका पंद्रह हजार रुपये। अगर गलतियां मुझसे भी हो जाए तो आप लोग जरूर बताना। अब यहाँ पे समझिए, पंद्रह हजार के SIP करेंगे और कितने साल के लिए करेंगे, ओनली पंद्रह साल के लिए करेंगे और एक साल वेट कर लेंगे और पंद्रह परसेंट का रिटर्न या फिर सोलह परसेंट का अगर रिटर्न मिल जाए इन फ्यूचर में, इससे ज्यादा मिले तो आपकी अच्छी बात है, तो पैसा कितना बन सकता है चलिए इसको देख लेते हैं। तो इसको देखने के लिए हमें क्या करना होगा, हमें यहां पे आना होगा। देखिए ये SIP कैलकुलेटर है, पंद्रह हजार की SIP कर दिया हमने पंद्रह साल के लिए पंद्रह परसेंट। अब देखिए वैल्यू यहाँ पे टोटल जो आप पैसे को इन्वेस्ट करोगे वो करोगे सत्ताईस लाख रुपए। कितना करना है आपको, सत्ताईस लाख रुपए। मैच्योरिटी वैल्यू आपका होगा वो होगा एक करोड़ एक लाख बावन हजार नौ सौ छियालीस रुपए। ये जो अमाउंट है अगर अलग-अलग कैलकुलेटर में थोड़ा सा डिफरेंट आ सकता है। अभी हाल ही फिलहाल में एक नया वेबसाइट बनाया है तो उसका कैलकुलेटर है, इसमें अभी थोड़ा बहुत सुधार भी हो सकता है। अब बात करें कि यदि आपको सोलह परसेंट का रिटर्न मिल जाए तो फिर आप कैसे निकालोगे जी सोलह परसेंट का। मान लिया सोलह परसेंट का पंद्रह साल के लिए, तो आपको क्या करना है, क्रोम पे चले जाना है और क्रोम पे लिखना है। देखिए जैसे आप क्रोम पे जाओगे तो क्रोम पे जाने के बाद यहां लिखना है आपको Gamdar edu. क्या लिखना है, जो मेरा चैनल का नाम है वो लिखना है पूरा, Gamdar डर edu, Gamdar edu dot in लिखना है आपको, डॉट इन। जैसे आप लिखोगे, सर्च करोगे, सर्च करते ही वेबसाइट खुल जाएगा। देखिए ये अपना वेबसाइट बनवाया है, ठीक है, आप लोगों के लिए। इसमें बहुत कुछ आना बाकी है, अभी सब कुछ ऐड करते जाएंगे। तो यहाँ पे देख सकते हैं about service Y S team, और यहाँ पे करेंगे म्यूचुअल फंड कैलकुलेटर। तो यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो ये आपका कैलकुलेटर ओपन हो जाएगा। देखिए तो ये कैलकुलेटर जब ओपन हो जाएगा तो यहाँ पे लिखना है आपको कितना, पंद्रह हजार लिखना है जी। थोड़ा सा अगर वीडियो लंबी हो जाए तो घबराना नहीं है, पूरी नॉलेज देने की कोशिश करूंगा। पंद्रह हजार यहाँ पे लिखना है आपको, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे लिखना है पंद्रह साल के लिए, और यहाँ पे एनुअल रिटर्न, यहाँ पे सोलह परसेंट का हम अगर मानते हैं तो कितना मिलने वाला है, सोलह परसेंट। देखिएगा कितना, सोलह परसेंट। और जैसे कैलकुलेट पे क्लिक करोगे, ये आप खुद से भी क्लिक कर सकते हो। क्लिक करने के बाद आप देख सकते हैं कि आपका जो टोटल पैसा जो इन्वेस्ट होगा सत्ताईस लाख रुपए, क्योंकि पंद्रह साल तक करेंगे, और मैच्योरिटी वैल्यू जो आपका बनेगा एक करोड़ बारह लाख अट्ठाईस हजार छह सौ निन्यानवे रुपए। आप ग्राफ को देखो जी, कि देखिए हमने जो पैसा इन्वेस्ट किया ये वाला अमाउंट, तो ये इन्वेस्टेड अमाउंट है ये वाला, ठीक है। और ये जो ब्लू कलर का जो दिख रहा है ये हमारा मैच्योरिटी वैल्यू, यानी कि इतना पैसा हमें मिल गया या मिल सकता है। ये था पास्ट के बेस पे कैलकुलेशन। तो चलिए अब बात करते हैं आगे वीडियो में top 10 mutual funds. यदि आप 2024 में SIP करना चाहते हो या फिर लमसम करना चाहते हो तो बेस्ट म्यूचुअल फंड सुन लीजिएगा। इसमें आपका मिक्स म्यूचुअल फंड है। पहला जो म्यूचुअल फंड है वो है Nippon India small growth fund है। इसका जो रिटर्न देखा गया है 22% तक का रिटर्न देखा गया है, बहुत ही जबरदस्त म्यूचुअल फंड है। नेक्स्ट म्यूचुअल फंड है quant small cap growth fund, 16% का रिटर्न दिया है, बहुत ही जबरदस्त म्यूचुअल फंड है ये भी। SBI small cap growth fund, इसमें जो दिया है 21% का रिटर्न दिया है। और आप लोग अभी कुछ चीजें नोटिस कर रहे हो कि माइनस दो percent, minus one percent, minus one percent, minus two percent, ये आखिर क्या है? तो यही समय है पैसा लमसम करने का, या फिर SIP भी कर सकते हो स्टार्ट, है ना। तो लमसम करना चाहिए। ये आपका पोर्टफोलियो में ऐसा दिखाएगा माइनस कि इतना परसेंट के दर से आपका पैसा माइनस हो रहा है। उसके बाद नेक्स्ट जो म्यूचुअल फंड है HDFC small cap fund है, 17% का रिटर्न दिया है पिछले 10 सालों में। डीएसपी स्मॉल कैप है, ये देख सकते हैं 20% का रिटर्न दिया है। HDFC mid cap opportunity देखें तो 19% का रिटर्न दिया है पास्ट में। कोटक एमर्जिंग इक्विटी स्कीम को देखें अगर तो इसने 18% का रिटर्न दिया है। SBI Magnum mid cap fund growth ने 17% का रिटर्न दिया है। मोतीलाल ओसवाल जो मिड कैप फंड है ये भी अच्छा कर रहा है, इसका भी अच्छा रिटर्न है। और DSP mid cap fund growth ये भी अच्छा फंड है। ये जितने भी म्यूचुअल फंड यहाँ पे बताया जी बताया सारे ही अच्छे हैं, बशर्ते देखना है कि आपके लिए सूटेबल है या नहीं है। इसमें ज़्यादातर स्मॉल कैप है, लेकिन कुछ देखिए mid cap, mid cap, mid cap, mid cap है, समझ गए। अब यहाँ पे बात करते हैं एक और कैटेगरी का जो कि लार्ज कैप में। तो लार्ज कैप में कौन सा फंड हो जिसमें हम SIP या लमसम करें? तो यदि आप उसका बेस्ट फंड जानना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कि लार्ज कैप कैटेगरी का फंड बताओ सर, सिर्फ लिखना है लार्ज कैप कैटेगरी। अब यहाँ पे समझिएगा कि कुछ लोगों का डाउट था, फिर उसके बाद आप लोगों के कमेंट लेने वाला हूं। जैसे मैं कल लाइव आया था 23 जनवरी को और आप लोगों ने पूछा सर अगर मैंने लमसम किया तो मेरे को तो एनएवी जो दिखा रहा है वो 24 तारीख की दिखा रहा है। तो देखिएगा मैंने जैसे लाइव में बोला था कि आज मैं भी लमसम करने वाला हूं, तो लाइव में रहते रहते मैं भूल गया और फिर मैंने क्या करा कि 3:30 बजे से पहले लमसम नहीं कर पाया। तो मैंने फिर करा कितने बजे, देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे टाइमिंग भी जो है चार बज के अट्ठारह मिनट में। तो मेरा जो पेमेंट कंफर्म हुआ चार बज के अट्ठारह मिनट में हुआ। तो यहाँ पे देख सकते हैं एनएवी डेट 24 जनवरी दो हज़ार 24 को, यानी कि हमें अगले दिन का एनएवी यहाँ पे मिलेगा। लेकिन यहाँ पे समझिएगा एक पॉइंट कि order approved by fund house, जिन लोगों ने साढ़े तीन बजे से म्यूचुअल फंड में लमसम कर दिया था, तो ऐसा उम्मीद किया जाता है उन्हीं की डेट पे, तो उसी डेट पे काउंट होगा। लेकिन यहाँ पे order approved by fund house, और यहाँ पे देखिएगा कि मैंने चार बज के अट्ठारह मिनट पे ऑर्डर लगाया लमसम का। और यहाँ पे एक और सेंटेंस है कि यूनिट एलोकेशन इन प्रोग्रेस, यानी कि मेरा प्रोग्रेस में चला गया और दिखा रहा है कि ऑर्डर कंप्लीटेशन बाय 29 जनवरी 2024, यानी कि 29 जनवरी को मेरा पोर्टफोलियो में लगेगा। तो जो लोग भी न्यू इन्वेस्टर है, जो लोग डरते हैं कि मेरा पैसा इन्वेस्ट कर तो दिया, कंफर्म तो हो गया, कहाँ गया, डैशबोर्ड में शो नहीं हो रहा, तो हो जाएगा, थोड़ा सा टाइम लगता है और घबराइए मत। देखिए पहला जो कमेंट है, मैम जी पूछती है कि सर आप सेबी रजिस्टर है क्या? तो मैं आपसे पूछना चाहता हूं कि आप बताओ कि मैं सेबी रजिस्टर हूं। कमेंट बॉक्स में लिखिए कि इतने दिन से आप लोग वीडियो देख रहे हैं तो आपको क्या लगता है। अब इनका जो आंसर है मेरी तरफ से, तो मैं एम्फी रजिस्टर हूं और एम्फी जो एम्फी हो गया, स्टॉक मार्केट हो गया, सब कुछ हो गया, इसको सेबी देख रेख करते हैं, यानी कि सेबी से डायरेक्ट कोई रजिस्टर नहीं होता म्यूचुअल फंड वाला, यानी कि एम्फी रजिस्टर है। तो अगर आपका आंसर पूछा जाए कि हम सेबी रजिस्टर है या नहीं है, तो आपकी परिभाषा में हम लोग सेबी रजिस्टर हैं। दूसरा जो कमेंट है, सर मैं इन्वेस्ट तो करना चाहता हूं पर जानकारी नहीं है कि कैसे इन्वेस्ट करते हैं, आप कुछ हेल्प कर सकते हो? देखिए अब मुझे ये बताओ कि जो कमेंट पढ़ रहा हूं कि सर मैं इन्वेस्ट करना तो चाहता हूं लेकिन इन्वेस्ट कैसे करते हैं मुझे नहीं पता, तो क्या आप बताओ। कुछ लोग सोशल मीडिया में बोलते हैं कि बस रेगुलर प्लान में इन्वेस्ट मत करो, डायरेक्ट में करो, डायरेक्ट ही आ, आपका अच्छा हो। लेकिन बताओ जिनको म्यूचुअल फंड के बारे में A B C D Z भी नहीं पता है, कुछ भी नहीं पता है, तो वो लोग कैसे करेंगे भाई? डायरेक्ट प्लान में वो सीखते सीखते ही बोल देंगे अरे यार छोड़ो ना, झंझटों में कौन पड़ता है, तो रह गया ना फिर वो गरीब, फिर आगे उनको कुछ सीखने को नहीं मिला, उनको भी कोई हौसला नहीं दिया। भाई उनके लिए है रेगुलर प्लान कि आप लोगों को कुछ नहीं पता, ये ए टू जेड भी नहीं पता कैसे करना है। तो मेरे भाई उन लोगों के लिए मैं कहना चाहूँगा कि यदि आप लोग मेरी हेल्प चाहते हैं तो कुछ नहीं करना, ये मेरा मोबाइल नंबर है seven nine eight triple two zero seven two. अगर इसमें आप कॉल करोगे या व्हाट्सएप करोगे तो यशिका जी उठाएगी, उनसे पूछना है। अगर आपको पैसा जेन्युइनली अगर इन्वेस्ट करना है तो आपको ज़्यादा चालाकी नहीं करना। जो लोग चालाकी करते हैं ना, कुछ नहीं करते। मैंने देखा मतलब हजारों प्रोफाइल क्रिएट करके बैठे हुए हैं, एक रुपया भी इन्वेस्ट नहीं किया हुआ है, बस वीडियो देखते हैं, एंजॉयमेंट करते हैं, चले जाते हैं। इससे तो पैसा नहीं बनेगा। पैसे बनाने के लिए इन्वेस्टमेंट करना होगा तभी बनेगा। तो इनको आप कॉल करिए, आपकी हेल्प बिल्कुल की जाएगी और मदद भी करेंगे। और एक बात और कहना चाहूँगा कि पूरे दिन में फ़ोन बजता ही रहता है, बजता ही रहता है। तो दोस्तों आप लोग बताओ मैं किस किस से बात करूं? अगर पूरे दिन मैं बात करते रह जाऊंगा तो मैं वीडियो ही अपलोड नहीं कर पाऊंगा। कोशिश करिएगा जो जेन्युइन सवाल हो, जो आपका सही सवाल हो, आपको लगता है कि सॉल्व नहीं हो रहा, हल नहीं हो रहा है, तो ही आप मुझसे कहिए कि सर से बात करा दीजिए, नहीं तो यशिका जी से बात करिए।
और इन्वेस्ट कैसे करना है वो आपको समझा देगी। अगर वो आपको नहीं समझा पाएगी, ऐसा कुछ लगेगा तो फिर मैं आपसे बात कर लूँगा खुद ही। नेक्स्ट कमेंट है कि सर प्लीज़ सजेस्ट, पाँच हज़ार का चार एस आई पी करना है दस से पंद्रह साल के लिए और एक लाख लमसम करना है दस से पंद्रह साल के लिए। तो अभी ऊपर जो म्यूचुअल फंड बताया है उनमें से आप चुन लेना, पंद्रह साल के लिए आप करना चाहते हो, बेहतरीन फंड है, ठीक है, उसमें आप लमसम भी कर सकते, एस आई पी भी कर सकते हो। उसके बाद जो नेक्स्ट कमेंट है, सर नमस्ते, मेरा नाम सी बी पाटिल है, मेरा पोर्टफोलियो यानी कि इनका पोर्टफोलियो है क्वांट स्मॉल कैप में पाँच हज़ार रुपये, बढ़िया फंड है, इन्वेस्टेड रहिए। H D F C mid cap में तीन हज़ार रुपये, ये भी बढ़िया फंड है। कोटक एमर्जिंग इक्विटी फंड में तीन हज़ार रुपये, ये भी बढ़िया फंड है, आपका पोर्टफोलियो अच्छा है। इनकी वाइफ की पोर्टफोलियो है निपोन, निपोन स्मॉल कैप में पाँच हज़ार रुपये, अच्छा है, जो कि एक नंबर पे ही पहले बता दिया। टाटा स्मॉल कैप में तीन हज़ार रुपये, ये भी अच्छा है। कौन टैक्स सेवर फंड में पाँच हज़ार रुपये, ये आप एक बार देख लेना, यदि आपको टैक्स सेव करना ही हो तो फिर आप चेक कर लीजिएगा, रह सकते हैं। कौन फ्लेक्सी कैप में तीन हज़ार रुपये, मैं अगर होता आपकी जगह तो मैं इसकी जगह में इसमें करता पराग पारिख फ्लेक्सी कैप में तीन हज़ार रुपये। मैं और एक स्मॉल कैप फंड में पाँच हज़ार रुपये लॉन्ग टर्म के लिए इन्वेस्ट करना चाहता हूँ, तो कौन सा लेना चाहिए, कैसे लेना चाहिए? देखिए ऊपर मैंने आपको बता दिया है, जिसका ई एम आपको ज़्यादा लगे उसको सर्च कर लीजिएगा, उसमें आप कर सकते हैं। उसके बाद जो नेक्स्ट कमेंट है, how many mutual funds one portfolio. इनका क्या कहना है कि how many mutual funds in one portfolio, क्या मतलब है कि एक पोर्टफोलियो में कितने म्यूचुअल फंड होना चाहिए। तो मैं ये आपको बताना चाहूँगा कि आपकी पोर्टफोलियो में पाँच से दस फंड होने चाहिए और इन्हीं पाँच से दस फंड में ही आपको एसआईपी या लमसम करना चाहिए, तो बेटर रहेगा आपके लिए। अगर आप सोचोगे पंद्रह बीस पच्चीस फंड ले लेंगे, कुछ नहीं होने वाला है। इसी प्रकार से यदि आप भी सौ रुपये एसआईपी करना चाहते हो या फिर लमसम में इन्वेस्ट करना चाहते हो, आपको भरोसा नहीं है तो सौ रुपये से आप स्टार्ट करके देखिए। ये मेरा मोबाइल नंबर है seven nine eight triple two zero seven two one, आपको जरूर भरोसा हो जाएगा। वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। अगर वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी तो प्लीज़ अपना प्यारा से एक लाइक कर देना। अभी तक अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके और जो बेल आइकन का बटन है उसको जरूर प्रेस कर लीजिएगा कि जो नई नई मार्केट अपडेट है, न्यूज़ है, वो आप तक पहुंचते रहे। और यह वीडियो अपने दोस्तों को, अपने परिवारजनों को जरूर शेयर करना। मिलता है नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।